दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक ऐसी बेहतरीन मूवी जिसका नाम है काशी और इसकी एंडिंग आपका दिमाग घुमा देगी, इसलिए आप वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो मूवी की शुरुआत में हम काशी नाम के एक आदमी को देखते हैं जिसे पागल बताकर पागलों के जेल में डाल दिया जाता है और वह वहाँ बैठा बस चम्मच ही रगड़ता रहता है। ये देखकर नर्स वहाँ डॉक्टर से पूछती है कि ये चम्मच क्यों रगड़ता रहता है, जिस पर डॉक्टर बोलता है कि चलो इसी बहाने ये शांत तो बैठा है। उसके बाद हमें छह महीने पहले की कहानी दिखाई जाती है जिसमें एक जर्नलिस्ट देवीना होली के टाइम पर किसी काम से बनारस आती है। तब वहाँ पर बबीना और उसके साथ के आदमी जो वहाँ के छिचोरे होते हैं वो उसे छेड़ने लगते हैं और ये सब वहाँ बैठा काशी जो कि डॉम होता है, यानी कि शमशान में मुर्दों को जलाने का काम करने वाला, वो ये सब होते हुए देख लेता है। तब वो वहाँ आके सबके सामने बबीना के आदमी को थप्पड़ मार देता है। फिर वो बबीना को कहता है कि मेहमान को इज्जत देनी चाहिए, तुम और तुम्हारे दोस्त ने आगे अगर किसी लड़की को परेशान किया तो मैं तुम्हें जिंदा जला दूंगा। यह कहकर काशी वहाँ से जाने लगता है। तब बबीना काशी के चले जाने पर कहता है कि इसका बदला तो मैं जरूर लूंगा। यहाँ देवीना काशी से इम्प्रेस होकर उसका पीछा करने लगती है और वो काशी को रोककर अपने बारे में बताती है कि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और मैं तुम्हारा इंटरव्यू लेना चाहती हूँ क्योंकि तुम बनारस के रहने वाले हो और तुम मुझे बनारस के बारे में सब कुछ बता सकते हो। तभी वहाँ एक नेता की रैली जाने लगती है। तब देवीना काशी के बचपन के दोस्त रंगीला से पूछती है कि ये नेता कौन है। रंगीला बताता है कि ये बलवंत पांडे है और वो यहाँ से इस बार इलेक्शन लड़ने वाला है। देवीना काशी से फिर पूछती है कि क्या तुम मुझे अपना इंटरव्यू दोगे, पर काशी देवीना को बहाना बनाकर रंगीला के साथ वहाँ से चला जाता है। अब उसके अगले दिन देवीना काशी से मिलने शमशान पहुंच जाती है और उससे कहते कि मुझे तुम्हारे ऊपर आर्टिकल लिखना है, इसलिए मुझे तुम्हारा इंटरव्यू चाहिए। काशी देवीना से कहता है कि मैं तो बस एक डॉम हूँ और मेरे जैसे तो यहाँ पर बहुत सारे काम करने वाले हैं, जाकर उनसे इंटरव्यू लो ना। पर देवीना कहते कि नहीं, इन सब में तो काशी बस एक ही है। तब देवीना की बातें सुनकर काशी उसे बनारस घुमाने और अपना इंटरव्यू देने के लिए राजी हो जाता है। उसके बाद काशी देवीना को अपने साथ अपने घर ले जाता है और वहाँ अपने माता पिता और अपनी बहन गंगा से मिलवाता है, जिनसे मिलने के बाद देवीना काशी और उसके परिवार की फोटो क्लिक करती है। अब उसके अगले दिन काशी देवीना को पूरा बनारस घुमाता है और जब रात को उसे घर छोड़ता है तो देवीना उसे डिनर के लिए इन्वाइट करती है। तब काशी भी अंदर आ जाता है। अब देवीना काशी को अपने बारे में बताती है कि उसके पिता और भाई बहुत पहले एक हादसे में मर गए हैं और उसकी माँ ने उसे पाला था, पर कुछ महीने पहले उन्होंने भी उसका साथ छोड़ दिया और वो भी भगवान के पास चली गई। यहाँ काशी भी कहता है कि मैं परिवार की अहमियत जानता हूँ क्योंकि मैं अपनी फैमिली से बहुत प्यार करता हूँ, खासकर अपनी बहन गंगा से। फिर जब देवीना किचन में खाना बनाने जाती है तब उसका हाथ जल जाता है। ये देख काशी आके उसके हाथ में बर्फ लगाता है और फिर ये दोनों एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं। अब उसके अगले दिन देवीना काशी के घर उससे मिलने और गंगा के लिए कुर्ती लेकर जाती है, जो कि गंगा को काफी पसंद भी आती है। अब यहाँ तक दोस्तों कहानी बिल्कुल नॉर्मल थी, पर अब ये एक नया मोड़ लेने वाली है। अब उसके कुछ दिन बाद देवीना रात को काशी को ढूंढती है और जब देवीना को काशी मिलता है तो वो उसे बताते हैं कि तुम्हारी बहन गंगा अभी तक कॉलेज से घर नहीं आई है और तुम्हारे माता पिता उसके लिए टेंशन में है। काशी ये बात सुनकर गंगा के लिए डर जाता है और वो देवीना को लेकर उसके घर जाने लगता है। घर जाते समय देवीना काशी को बताती है कि मैंने उसके मोबाइल पर कॉल किया था, पर उसने मेरा कॉल नहीं उठाया। तब काशी हैरान होकर देवीना से कहता है कि उसके पास तो मोबाइल ही नहीं था, जिस पर देवीना काशी से बोलती है कि उसके पास मोबाइल तो था, लेकिन तुम्हारे माता पिता ने ये बात तुमसे छुपाई थी। अब काशी जब घर पहुंचता है तो उसके माता पिता टेंशन में बैठे होते हैं और वो उनसे कहता है कि तुमने मुझे बताया नहीं कि गंगा के पास मोबाइल भी है। तब देवीना काशी से कहती है कि तुम अभी ये छोड़ो और हमें उसके कॉलेज जाके पता करना चाहिए। फिर वो दोनों गंगा के कॉलेज पहुंच जाते हैं और वो वॉचमैन को बताते हैं कि उसकी बहन गंगा अभी तक घर नहीं आई है और हमें कॉलेज के अंदर जाके उसे देखना है, पर वॉचमैन अंदर जाने से मना कर देता है। तब देवीना उसकी पॉकेट में सौ रुपए का नोट डालकर उसे मना लेती है और जब वो कॉलेज के अंदर जाते हैं तब उन्हें एक रूम की लाइट खुली दिखती है। वॉचमैन कहता है कि मैंने तो सारी लाइट्स बंद कर दी थी, तो ये कैसे खुल गई। फिर देवीना और काशी जब उस रूम में जाके देखते हैं तो वहाँ एक प्रोफेसर लड़की के साथ दिखता है। वहाँ काशी गुस्सा होके बहुत जोर से गंगा चिल्लाता है, पर वो लड़की गंगा नहीं होती, तो काशी वहाँ से चुपचाप चला जाता है। फिर वो थाने जाते हैं अपनी बहन गंगा की मिसिंग रिपोर्ट लिखाने के लिए। तब वहाँ इंस्पेक्टर घनश्याम कहते हैं कि हम आपको गंगा जल्द से जल्द ढूंढ कर दे देंगे। अब उसके अगले दिन काशी और देवीना गंगा के कॉलेज की प्रिंसिपल को मिलते हैं और बताते हैं कि गंगा कल कॉलेज से घर नहीं आई है। फिर प्रिंसिपल जब गंगा के बारे में रिकॉर्ड्स में पता करती है तो वो काशी को बताती है कि हमारे यहाँ तो कोई गंगा नाम की लड़की पूरे कॉलेज में ही नहीं है। काशी ये बात सुनकर हैरान हो जाता है और बताता है कि मैं तो उसे हर रोज यहीं छोड़ के जाता हूँ, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि वो यहाँ नहीं पढ़ती। फिर देवीना उसे शांत करके वहाँ से लेकर बाहर आती है और वो उससे पूछती है कि तुम्हारी किसी से कोई पुरानी दुश्मनी है क्या। तो काशी को एक दुश्मन का नाम याद आता है और वो सीधा बबीना के पास जाकर पूछता है कि गंगा को तूने गायब किया है क्या। तब बबीना कहता है कि हाँ, मैं तेरी बहन के बारे में जानता हूँ, पर तुझे कुछ भी नहीं बताऊंगा। काशी को यह सुनकर बबीना पर बहुत गुस्सा आता है और वो उसे बुरी तरह से भगा भगा कर मारता है और देवीना वहाँ आके काशी को रोक लेती है। उसके बाद जब बबीना और उसके आदमी साथ बैठे होते हैं तब वहाँ बबीना से मिलने देवीना आती है और वो उसे अकेले ले जाकर कुछ बात करती है। फिर देवीना काशी को जाके बताती है कि बबीना गंगा के बारे में कुछ भी नहीं जानता, उसने तो बस तुम्हें परेशान करने के लिए हाँ बोल दिया था। साथ ही देवीना काशी को बताती है कि मैंने गंगा की एक दोस्त श्रुति के बारे में पता किया है, उसने हमें कल सुबह गर्ल हॉस्टल में बुलाया है। अब अगले दिन काशी और देवीना उसकी फ्रेंड श्रुति से मिलने जाते हैं। तब श्रुति बताती है कि गंगा उसी कॉलेज में पढ़ती है और प्रिंसिपल किसी के दबाव में आकर उसे सच नहीं बता रही है। श्रुति उन्हें बताती है कि गंगा आजकल बहुत टेंशन में रहती थी, जिस पर काशी पूछता है ऐसा क्यों। तब श्रुति बताती है कि हमारे कॉलेज में अभिमन्यु पांडे नाम का लड़का पढ़ता है और वो नेता बलवंत पांडे का बेटा है। अभिमन्यु और गंगा एक दूसरे से प्यार करने लगे थे। ये बात पता नहीं कैसे बलवंत पांडे तक पहुंच गई और उसने उसे गंगा से दूर रहने के लिए बोल दिया, पर अभिमन्यु अपने पिता की बात नहीं माना और बार बार गंगा से मिलता रहा। फिर आगे श्रुति बताती है कि एक दिन गंगा बहुत टेंशन में लग रही थी और जब मैंने उसे पूछा तो गंगा ने बताया कि मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ। अब काशी ये सुनते गुस्से में आ जाता है और कहता है कि मैं अभिमन्यु को जान से मार दूंगा। जिसके अगले दिन काशी और देवीना बलवंत के घर पहुंच जाते हैं, पर बलवंत का वॉचमैन आके बताता है कि साहब तो एक हफ्ते से घर पर नहीं है। तभी काशी और देवीना वहां से घर जाने लगते हैं। तभी रास्ते में उनके ऊपर दो आदमी गोली मारने की कोशिश करते हैं, पर वो किसी तरह से बच जाते हैं और देवीना काशी से बोलती है कि ये काम जरूर उस नेता बलवंत का होगा। अब काशी रात को अपने घर आता है और अपने माता पिता को बताता है कि गंगा का कुछ भी पता नहीं चला और फिर वो अपनी बहन की यादों को सोचकर रोने लगता है। फिर अगले दिन देवीना उसे अपने घर बुलाती है और काशी को बताती है कि शायद गंगा और अभिमन्यु कोर्ट मैरिज करने वाले थे। श्रुति ने तुम्हें गुस्से में देख के आगे कुछ भी नहीं बताया, पर उसने मुझे कॉल करके ये सब बता दिया है। फिर देवीना काशी को कहती है कि तुम बनारस के कोर्ट जाकर गंगा के बारे में पता करो। तब काशी कोर्ट में जाकर वहाँ गंगा की शादी के बारे में पूछता है, पर वो आदमी उसे कुछ भी नहीं बताता। तब काशी गुस्से में उसे मारने की धमकी देता है और वो आदमी काशी से डर के मारे उसे सब बता देता है कि गंगा नाम की लड़की ने पाँच दिन पहले रजिस्ट्रेशन तो करवाया था, पर अभी तक उनकी शादी नहीं हुई है, जिसे सुनकर काशी को थोड़ी राहत मिलती है। फिर काशी रात को बलवंत के घर पहुंचता है और वहाँ वॉचमैन उसे बाहर निकालने लगता है। तब इतने में वहाँ बलवंत आता है। काशी उससे बताता है कि मेरी बहन गंगा और आपका बेटा अभिमन्यु एक दूसरे से प्यार करते हैं और वो शादी भी करने वाले थे, पर वो इस समय कहीं भी नहीं मिल रहे। तब बलवंत काशी से बोलता है कि मेरा बेटा एक डोम की बहन से प्यार कर ही नहीं सकता। इस पर काशी कहता है कि उसकी बस अभिमन्यु से बात करवा दो, वो मेरी बहन के बारे में जानता होगा। बलवंत कहता है कि अभिमन्यु तो मसूरी गया है और एक हफ्ते बाद लौटेगा और वो काशी को वहाँ से गाली देकर भगा देता है। जाते जाते काशी भी बलवंत को बोलता है कि अगर मेरी बहन को कुछ भी हुआ ना तो मैं तुम्हारे बेटे को जान से मार दूंगा। फिर काशी देवीना को बताता है कि अभिमन्यु अभी मसूरी में है और एक हफ्ते बाद आएगा, जिस पर देवीना बोलती है कि हम खुद ही मसूरी जाकर अभिमन्यु से मिलते हैं, क्या पता गंगा भी उसके साथ ही हो। और फिर वो दोनों मसूरी पहुंचकर अभिमन्यु का हर होटल में ढूंढते हैं। फिर उसे ढूंढते ढूंढते वो दोनों होटल हाईलैंड में पहुंच जाते हैं और यहीं पर अभिमन्यु ठहरा था, पर रिसेप्शन पर पूछने पर यह अभिमन्यु के बारे में कोई डिटेल नहीं देता। देवीना रिसेप्शनिस्ट को बोलती है कि हम अभिमन्यु के फ्रेंड्स हैं और हम उसे सरप्राइज देने आए हैं। तब सरप्राइज सुन के वो आदमी उन्हें बताता है कि अभिमन्यु यहाँ पर रूम नंबर 605 में है। साथ ही वह कहता है कि उनके साथ एक लड़की भी रुकी है। जिसके बाद काशी अभिमन्यु के रूम में पहुंचकर उसे मारने लगता है और पूछता है कि मेरी बहन गंगा कहाँ है। कितने में वहाँ पर प्रिया नाम की लड़की बाथरूम से निकलती है। अब काशी उस लड़की को देखकर सोचता है कि अभिमन्यु उसकी बहन को धोखा दे रहा है, तो वो उसे और भी मारने लगता है। तब बचने के लिए अभिमन्यु भागते हुए छत पर पहुंच जाता है। फिर काशी उसे पकड़कर गंगा के बारे में पूछता है तो अभिमन्यु बोलता है कि मैं किसी गंगा को जानता ही नहीं हूँ। ये सुन काशी को गुस्सा आता है और वो उसे छत से नीचे फेंक देता है, जिसे देवीना और प्रिया देख लेती हैं। उसके बाद जब काशी और देवीना बनारस वापस आने लगते हैं तो देवीना को घनश्याम का कॉल आता है और वो उन्हें बताता है कि मुझे एक लड़की की डेड बॉडी मिली है। फिर जब काशी और देवीना उस बॉडी को देखते हैं तो उसका पूरा फेस ही पूरी तरह से जला हुआ था। देवीना काशी से कहती है कि ये गंगा ही है इसने वही कुर्ती पहनी है जो मैंने उसे गिफ्ट दी थी। ये देखकर काशी अपनी बहन की मौत पर बहुत रोता है और जब वो उसका अंतिम संस्कार कर लेता है, तब पुलिस आकर काशी को अभिमन्यु को मारने के जुर्म में गिरफ़्तार कर लेती है। फिर वह थाने में उससे मिलने देवीना आती है। देवीना काशी से कहती है कि अगर अभिमन्यु मसूरी में था तो गंगा की लाश हमें बनारस में क्यों मिली? इसका मतलब है कि गंगा का कातिल अभिमन्यु नहीं, बल्कि कोई और ही है और वो अभी भी बनारस में बिना डर के घूम रहा है। फिर देवीना काशी को बोलती है कि तुम अपना जुर्म कोर्ट में मत कबूलना, तुम झूठ बोल देना कि तुमने अभिमन्यु को नहीं मारा और मैं तुम्हें बाहर निकालने के लिए लॉयर हायर करती हूँ। यहाँ दूसरी ओर बलवंत पांडे अपने लॉयर मिश्रा से जाकर कहता है कि मेरे बेटे को मारने वाले उस काशी को फांसी होनी चाहिए, जिसके एक हफ़्ते बाद इस केस की सुनवाई के लिए इंस्पेक्टर घनश्याम काशी को कोर्ट में लेकर आते हैं और देवीना काशी को बचाने के लिए अपने लॉयर सेना को अपॉइंट करती है और फिर ये केस शुरू होता है। तब बलवंत का लॉयर मिश्रा जज से बोलता है कि इन्होंने मेरे क्लाइंट के बेटे का कत्ल किया है और उसमें इनका साथ देवीना ने भी दिया है, जिस पर काशी का लॉयर सिन्हा बोलता है कि अभिमन्यु की मौत तो एक हादसे में हुई है। काशी तो अभिमन्यु से अपनी बहन गंगा के बारे में पूछने गया था। फिर मिश्रा बोलता है कि मैं अपने कुछ गवाह कोर्ट में बुलाना चाहूँगा, जिसमें रिसेप्शनिस्ट, वेटर और अभिमन्यु की गर्लफ्रेंड प्रिया भी होती है। वो सब जज को यही बोलते हैं कि काशी ने ही अभिमन्यु को मारा था। पर सिन्हा जज से कहता है कि मैं इनसे कुछ सवाल करना चाहूँगा और वो रिसेप्शनिस्ट और वेटर से पूछता है कि आपने काशी को अपनी आँखों से अभिमन्यु को छत से फेंकते हुए देखा था क्या, जिस पर वो दोनों मना करते हैं। फिर सिन्हा प्रिया से सवाल करता है कि आप तब कहाँ थी जब काशी अभिमन्यु से मिला था। प्रिया बता दे कि मैं बाथरूम में नहा रही थी, मुझे अभिमन्यु की आवाज़ सुनाई दी और जब मैंने बाहर आकर देखा तो काशी अभिमन्यु को मार रहा था। तब अभिमन्यु से बचने के लिए भागते हुए छत पर चला गया और मैंने उसे खुद फेंकते हुए देखा था। सिन्हा प्रिया से कहता है कि आप तो बाथरूम में थी तो बिना कपड़े पहने तो छत पर नहीं गई होंगी, तो क्या काशी ने आपके आने का इंतज़ार किया कि जब तुम छत पर जाओगी तब तुम्हारे सामने वो अभिमन्यु को फेंकेगा? इसके बीच में तो कोई भी अभिमन्यु को मार सकता है। फिर वो कहता है कि इससे ये साबित नहीं होता कि मेरे क्लाइंट काशी ने ही अभिमन्यु को मारा हो। फिर मिश्रा जज को उस होटल की सीसीटीवी फुटेज दिखाता है जिसमें काशी अभिमन्यु के पीछे भाग रहा था, पर सिन्हा जज से बोलता है कि इसमें सिर्फ़ काशी अभिमन्यु के पीछे भागता हुआ दिख रहा है, पर उसे छत से फेंकते हुए नहीं। फिर जज दोनों तरफ़ की बात सुन के दो दिन बाद की डेट देते हैं और मिश्रा से कहते हैं कि आप थोड़े ज़्यादा एविडेंस लाइए। अब उसके बाद मिश्रा एविडेंस ढूँढने के लिए काशी के घर जाता है और वहाँ के सारे लोगों से उसके बारे में पता करता है। फिर दो दिन बाद कोर्ट की डेट आती है, जिसमें मिश्रा जज को बोलता है कि मैंने काशी के घर के पास रहने वाले लोगों से उसके बारे में सब पता किया है और जो मुझे पता चला उसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएँगे। मिश्रा बोलता है कि जिस गंगा के लिए काशी ने इतना सब कुछ किया वो तो असल में है ही नहीं, उसके साथ कोई भी लड़की नहीं रहती थी। ये सुनकर जज मिश्रा से कहते हैं कि क्या फालतू बात कर रहे हो। मिश्रा बोलता है कि इसको प्रूफ करने के लिए मैं अपने कुछ गवाह को बुलाना चाहूँगा, जिसमें बबीना और उसके दोस्त साथ ही साथ गंगा के कॉलेज की प्रिंसिपल भी होती है और वो सब यही बताते हैं कि गंगा तो कोई है ही नहीं। फिर सिन्हा जज से बोलता है कि ये सब झूठ बोल रहे हैं, मैं भी कुछ अपने गवाह बुलाना चाहूँगा, जिसमें रंगीला, देवीना और उसके पड़ोस वाले होते हैं। वो सब जज को बोलते हैं कि हमने खुद गंगा को देखा है और ये सब पैसों के लालच में झूठ बोल रहे हैं। देवीना जज से बोलती है कि अगर गंगा है ही नहीं तो हमें जो बॉडी मिली थी वो किसकी थी। इस बात के लिए मिश्रा इंस्पेक्टर घनश्याम को बुलाते हैं और उनसे पूछते हैं कि आपको कैसे पता कि वो गंगा ही थी। घनश्याम जज से बोलते हैं कि देवीना और काशी ने उसे उसके कपड़े से पहचाना था क्योंकि उसका फेस पूरी तरह से जला था। फिर मिश्रा जज को वैसा ही कपड़ा दिखा के बोलता है कि ये कपड़ा तो हर दुकान पर मिलता है, इससे साबित तो नहीं होता कि वो गंगा ही थी। साथ ही मिश्रा कहता है कि गंगा तो अभी इस कोर्ट में उस गेट से आएगी। ये सुनने के बाद वहाँ बैठे सब लोग हैरान होकर उस गेट की तरफ ही देखने में लग जाते हैं, पर वहाँ गंगा नहीं आती और जज बोलते हैं कि गंगा तो आई नहीं। जिस पर मिश्रा बोलता है कि मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ, जब मैंने बोला गंगा उस गेट से आएगी तब सबकी नजर उस तरफ चली गई। इसका मतलब यह है कि किसी को यकीन नहीं है कि वो डेड बॉडी गंगा की थी। अब सारी बात सुनने के बाद जज किसी नतीजे पर नहीं पहुंचते और अगली डेट में काशी के माता पिता को कोर्ट में आने के लिए बोलते हैं। फिर अगली डेट पर जज सिन्हा को बोलते हैं कि काशी के माता पिता को जल्दी बुलाओ, जिस पर सिन्हा बोलता है कि रुक जाइए, वो थोड़ी देर में आते ही होंगे। कितने में रंगीला आके कोर्ट में जज को बताता है कि काशी के माता पिता गायब हो गए हैं और काशी ये बात सुनकर बहुत टेंशन में आ जाता है। फिर वो जज से कहता है कि अगर मेरे माता पिता को कुछ भी हुआ ना तो मैं पूरा बनारस खत्म कर दूंगा। तब जज काशी को शांत करके बोलते हैं कि हम आपके माता पिता को ढूंढते हैं। फिर मिश्रा जज से बोलता है कि कौन से माता पिता और आप किसको ढूंढेंगे, काशी के कोई माता पिता है ही नहीं। इसी बात को साबित करने के लिए मिश्रा काशी के जुम्मन चाचा को कोर्ट में बुलाते हैं और वो जज को बताते हैं कि काशी के माँ बाप और उसकी बहन गंगा तो बहुत पहले ही बनारस में आई बीमारी में मारे गए थे और काशी को वो मरने के बाद भी दिखते रहे, पर मैंने उसे ये बात कभी बताई नहीं। तब जज जुम्मन चाचा की बात सुन के कोर्ट में अगली डेट और काशी का साइको टेस्ट करने को बोलते हैं। फिर अगली डेट में साइकेट्रिस्ट जज के सामने काशी से कुछ सवाल पूछता है कि घर पर खाना कौन बनाता है और जब तुम घर पर आते हो तो पानी कौन देता है। काशी बताता है कि मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े हैं और गंगा अपनी पढ़ाई में बिजी रहती है तो सारे काम मैं खुद ही करता हूँ। साइकेट्रिस्ट जज से बोलता है कि काशी अपने सारे काम खुद ही करता है क्योंकि वो अकेला रहता है और उसके साथ कोई भी नहीं है। काशी के घर वाले सब हेलुसिनेशन है और काशी की दिमागी हालत ठीक नहीं है। फिर मिश्रा जज से बोलता है कि और कितने एविडेंस चाहिए आपको इसे पागल बताने के लिए, अब आप फैसला सुनाइए। तब जज काशी से कहते हैं कि तुम्हें अपने आप को बचाने के लिए कुछ कहना है। इस पर काशी गुस्सा होकर बोलता है कि हाँ, मैंने अभिमन्यु को मारा है, पर मुझसे एक गलती हो गई क्योंकि गंगा को अभिमन्यु ने नहीं बल्कि बलवंत ने मारा है। काशी बताता है कि जब मैं जेल में था तब देवीना बलवंत के वॉचमैन को मेरे से मिलवाने लाई थी और वॉचमैन ने मुझे बताया कि बलवंत ने ही गंगा को मारा है। एक रात बलवंत ने गंगा को अपने घर पर बुलाया और उसे मारकर कहीं ठिकाने लगा दिया। ये सुनकर बलवंत कोर्ट में काशी को बोलता है कि अच्छा हुआ तेरी बहन नहीं है, वरना उसे तो मैं मार ही डालता।
अब गंगा के बारे में ऐसा सुन के काशी को बहुत गुस्सा आता है और उसे कोर्ट में ही गोली मार देता है और सबके सब देखते रह जाते हैं। अब यहाँ काशी के हाथ में बंदूक कैसे आई वो हमें आगे पता चलेगा। फिर जज काशी को मेंटल असाइलम में भेज देते हैं। अब उसके बाद काशी से मिलने कोर्ट मैरिज वाला आदमी आता है और फिर रंगीला काशी से मिलने जाता है। वहाँ काशी उससे पूछता है कि मेरे माँ बाप मिले क्या? रंगीला बोलता है हाँ। फिर काशी उससे उनकी शक्ल के बारे में पूछता है और कहता है कि माँ के आगे के दो दांत टूटे हुए हैं, वो तो पता है ना तुझे? जिस पर रंगीला काशी को बोलता है कि हाँ, माँ के आगे के दो दांत टूटे हुए हैं। और काशी ये सुनकर हैरान हो जाता है क्योंकि काशी सच जानने के लिए झूठ बोल रहा था, क्योंकि उसकी माँ के कोई दांत नहीं टूटे। और काशी को यकीन हो जाता है कि इनमें से कोई मेरी माँ बाप को नहीं जानता। तब हमें फ्लैशबैक दिखाते हैं जहाँ काशी उस कोर्ट मैरिज वाले आदमी से मिला था। वो आदमी काशी को बताता है कि जिसे तुम इतने दिनों से ढूंढ रहे थे वो यह है, उसकी न्यूज़पेपर में फोटो छपी है। ये देखकर काशी बोलता है कि ये गंगा नहीं बल्कि देवीना है। तब वो आदमी बोलता है कि यही गंगा है, इसने कोर्ट में आकर मैरिज के लिए अपना नाम गंगा बताया था और इसने अभिमन्यु से शादी करने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाया था। काशी उस आदमी की बात सुनकर हैरान हो गया था, इसलिए उसने पता करने के लिए अपने दोस्त से झूठ बोला था। अब प्रेजेंट में देवीना, श्रुति और सिन्हा पार्टी कर रहे होते हैं। यहाँ देवीना उन्हें बोलती है कि हमने काशी के साथ अच्छा नहीं किया, मैं उसे जेल से बाहर निकलवाऊंगी और उसे डॉक्टर के पास ले जाकर ठीक करवाऊंगी। असल में देवीना काशी से प्यार करने लगी थी, जिस पर सिन्हा बोलता है कि ऐसे तो तुम हम सबको ही फंसा दोगी, पर वो सिन्हा की बात नहीं सुनती। अब अगले दिन देवीना काशी से मिलने जाती है और वो काशी को उसकी फैमिली के साथ फोटो दिखाती है जो उसने पहले खींची थी। और यहाँ उस फोटो को देखकर काशी हैरान हो जाता है क्योंकि उसमें काशी अकेला खड़ा था, यानी कि ये सच है कि काशी के माँ बाप और बहन कोई भी नहीं है और ये सब काशी के दिमाग की उपज है। देवीना काशी को बोलती कि मैंने तुम्हें बचाने की हर तरह कोशिश की है पर कुछ भी नहीं कर पाई। तब काशी रोते रोते बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता था और तुमने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। फिर देवीना यहाँ रिवील करती है कि मैं बनारस एक मकसद से आई थी और उसके लिए तुम बिल्कुल सही थे। तुमने मुझे बताया कि तुम गंगा से कितना प्यार करते हो, फिर मैंने गंगा का इस्तेमाल करके तुम्हारे दिमाग को इस हिसाब से चलाया कि जो मैंने बोला वो तुम्हें वैसा ही लगा। और जिस श्रुति को मैंने तुमसे गंगा की दोस्त कहकर मिलवाया था वो असल में मेरी छोटी बहन थी और मैं ही कोर्ट मैरिज के लिए अपना नाम गंगा बता के वहाँ रजिस्ट्रेशन करवा के आई थी। साथ ही बलवंत के घर से आते वक्त मैंने ही गोली चलवाई ताकि तुम्हें लगे कि ये बलवंत का काम है। फिर काशी देवीना से पूछता है कि आखिर वो कौन थी जिसे तुमने गंगा कहकर पहचाना था। देवीना बताते हैं कि मैंने बबीना को पैसे देकर एक लड़की की जली लाश को वो कपड़े पहनवाए थे जो मैंने गंगा को गिफ्ट दिए थे। फिर काशी पूछता है कि आखिर तुमने ये सब क्यों किया। तब जाकर देवीना काशी को बताती है कि मैं बलवंत से बदला लेना चाहती थी, मेरे पापा उसके बिजनेस पार्टनर थे और उसने उन्हें रात को सोते हुए गोली मार दी थी। तब उसे मेरे भाई ने देख लिया तो उसने मेरे भाई को छत से फेंक दिया, जिसके कारण वे दोनों ही मारे गए। यहाँ इत्तेफाक की बात तो ये थी कि बलवंत और उसके बेटे की मौत भी वैसे ही हुई थी, क्योंकि काशी ने अभिमन्यु को छत से नीचे फेंक दिया और कोर्ट में जब बलवंत को गुस्से में मारने लगा और वो जब कोर्ट में बलवंत को गुस्से में मारने लगा तो देवीना ने ही काशी के हाथ में बंदूक देकर उसे मरवा दिया। फिर देवीना काशी से कहती है कि मैं तुम्हें बाहर निकलवाऊंगी और तुम्हारा अच्छे से इलाज करवाऊंगी, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करने लगी हूँ। काशी भी कहता है कि हाँ, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ। फिर वो दोनों एक दूसरे के गले मिलते हैं और काशी देवीना को बोलता है कि हम दोनों एक साथ नहीं हो सकते। फिर काशी देवीना के पेट में वही चम्मच मार देता है जिसे वो अब तक रगड़ता रहता था और यहाँ देवीना की मौत हो जाती है। अब हमें कुछ दिन बाद का सीन दिखाते हैं जहाँ काशी को उसके घर वालों के साथ साथ देवीना भी दिखने लगी है और वह पूरी तरह से पागल हो चुका है। यहाँ तक कि काशी को उम्र कैद की सजा मिली है और यहीं पर यह मूवी खत्म होती है। दोस्तों, आपको मूवी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और आपको अगला explanation कौन सी मूवी पर देखना है वो भी कमेंट कीजिएगा। बाकी अगर आपको हाल ही में आई एक कमाल की मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।